हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल Anshu Indian youtuber में। तो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ multani Mitti का Face pack, जो कि समर सीजन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे स्किन के लिए। तो पहले हम देख लेते हैं कि हमें बनाना कैसे है। फ्रेंड, यहाँ पे मैंने लिया है दो चम्मच multani Mitti और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच दही और इसके बाद इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच एलोवेरा जेल। अगर आपके पास प्लांट है एलोवेरा का तो आप फ्रेश जेल उसमें से निकाल के भी ऐड कर सकते हैं, वो तो बहुत ही अच्छा होगा हमारी स्किन के लिए। और इसके बाद यहाँ पे हमने लिया है आधा चम्मच हल्दी। ये कस्तूरी हल्दी है फ्रेंड, जो कि हमारे स्किन के लिए ही होती है। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो आप जो रेगुलर किचन में यूज करते हैं वो वाली हल्दी भी ले सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा लेना है, क्योंकि आप अगर घर वाली हल्दी इसमें ऐड कर रहे हैं तो ज़्यादा हो जाएगी, तो उससे क्या है हमारे स्किन पे हल्का सा येलोइश कलर आ जाता है। इसके लिए अगर आप घर की हल्दी ले रहे हैं तो बस थोड़ा सा एक पिंच ही लीजिए। तो यहाँ पे देखिए हमारा Face pack बन के रेडी हो गया है। और अब मैं फेस को पानी से वॉश करने के बाद इसे अप्लाई कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं लगाना है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं लगाना है, बस मीडियम सा लेयर लगाना है आपको। पूरे फेस पे इसे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। इस Face pack से हमारे स्किन के डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन जैसी सारी समस्याएं दूर होंगी और हमारे स्किन पे एक नेचुरल सा ग्लो भी आएगा। अगर आप नेचुरल तरीके से अपने फेस की सारी समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं तो video को पूरा देखिएगा फ्रेंड, क्योंकि जब आप पूरी video देखेंगे तब आपको समझ में आएगा कि ये रेमेडी हमें कैसे अप्लाई करना है। और हाँ, अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन के साथ में, जिससे कि हर नई video की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। अगर आपके फेस पे जलन होती है, डेड स्किन है, तो यह पूरी तरह से निकल जाएगी फ्रेंड। गर्मियों में अगर आप multani Mitti का Face pack लगाएंगे तो आपकी स्किन कूल रहेगी और हाइड्रेट भी रहेगी। एलोवेरा जेल हमारी स्किन को हील करता है और गर्मियों में स्किन का हाइड्रेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हल्दी एंटीबैक्टीरियल होती है फ्रेंड, इसके यूज़ से हमारे फेस पे जो भी एक्ने की प्रॉब्लम है, पिंपल्स के दाग धब्बे हैं, वो पूरी तरह से रिमूव हो जाएंगे और हमारी स्किन फेयर भी होएगी और साथ ही साथ हमारी स्किन पे एक नेचुरल सा ग्लो भी आएगा। ये Face pack बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है फ्रेंड। जब आप इसे यूज़ करेंगे तो इसका रिजल्ट आप खुद देख पाएंगे। समर सीजन में अगर आप एक घंटे के लिए भी बाहर जाते हैं तो उससे हमारे फेस पे एक काली सी परत जम जाती है फ्रेंड, और जिसकी स्किन सेंसिटिव होती है उस पर तो धूप बहुत ही जल्दी इफ़ेक्ट करता है, तो उसके लिए भी ये Face pack बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। मुझे पिछले video में एक कमेंट आया था, वाईटी के एक फ्रेंड है, वो लोग बाहर गए थे वाटर पार्क घूमने के लिए, तो बोल रहे थे कि उनकी स्किन काली पड़ गई है। तो आप इस Face pack को अप्लाई कीजिएगा हफ्ते में दो बार, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और एक बार में रिजल्ट नहीं मिलेगा क्योंकि ये पूरी तरह से नेचुरल है, इसमें कोई केमिकल नहीं है। तो आप दो तीन बार इसे यूज कीजिएगा, आपकी स्किन पहले जैसी फेयर हो जाएगी और नेचुरल सा ग्लो भी आ जाएगा फ्रेंड।
कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड, हम कोई भी रेमेडी यूज़ करते हैं, एक या दो बार हम यूज़ करते हैं, उसके बाद हम छोड़ देते हैं। हमें ऐसा लगता है कि हमें कोई भी इसका इफ़ेक्ट दिखाई नहीं दे रहा है, हमको इसका रिजल्ट नहीं मिल रहा है, बट ऐसा नहीं होता है फ्रेंड। जब हम कोई नेचुरल चीज़ें यूज़ करते हैं तो तुरंत तो अपना इफ़ेक्ट नहीं दिखाती है, हमको कम से कम तीन से चार बार इसे यूज़ करना होगा, तब जाके हमें इसका रिजल्ट मिलेगा। तो आई होप फ्रेंड ये video आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। तो मिलते हैं एक नई रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।